दोस्तों suzlon energy की बात करें, स्टॉक के अंदर लगभग 4% की गिरावट देखी हमने कल, लेकिन आप ये देख सकते हो कि बाजार में भी बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट हुई। एक तरह से देखें तो बाजार क्रैश कर गया। उसके बावजूद भी अगर लोअर सर्किट नहीं लगा तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है, क्योंकि इस लेवल पे खरीदारी भी हो रही है, लोग डिप में खरीदारी कर रहे हैं। और सबसे जो बड़ी बात है, इस सेक्टर में तो आने वाले समय में एक बहुत ही ज़बरदस्त तेजी का दौर आने वाला है। आज बहुत सारी अपडेट है हमारे पास जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय सुजलॉन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। काफ़ी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा डरे हुए। सबसे बड़ी बात है, ये जो बाजार में गिरावट हुई, इस गिरावट के पीछे सबसे बड़ी वजह है कि अदानी ग्रुप के शेयरों में ज़बरदस्त गिरावट हुई और उसने पूरा माहौल बिगाड़ा। बैंकिंग शेयरों में भी गिरावट हुई क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कर्जा लिया हुआ है अलग अलग बैंकों से अदानी ग्रुप ने भी, और एक रिपोर्ट जो अमेरिका से निकल कर आई उसने पूरा मामला बिगाड़ा। उनका कहना है कि अदानी ग्रुप के सारे के सारे शेयर 85% ओवर वैल्यूड है और आने वाले समय इनमें गिरावट होगी। उनका कहना है कि कंपनी का कामकाज भी बिल्कुल सही ढंग से नहीं चल रहा है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ चल रही है और इस रिपोर्ट ने पूरा मामला बिगाड़ा। तो एक तरह से देखें तो गिरावट का माहौल बना और इस वजह से ज़बरदस्त गिरावट हुई। दूसरी तरफ एफआई बाजार से पैसे लगातार निकाल रहे, वो यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट निकाल के चाइना के बाजार में लगा रहे क्योंकि वहाँ पे काफ़ी उनको कम प्राइस में शेयर मिल रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि हमारे बाज़ार में भी करेक्शन हो चुका है, लगभग ऊपर के लेवल से 4000 पॉइंट की गिरावट तो बीएसई सेंसेक्स में हो चुकी है। तो आने वाले इसमें जल्दी ये गिरावट थमने वाली है। अब अगर हम सबसे पहले जो संभावना देखें तो क्या इस समय सुजलॉन मजबूत है या काफ़ी वीक लग रहा है, तो आप देख सकते हो कि 11 रुपीज़ के आसपास स्टॉक गया था, लेकिन अब सेंसेक्स में भी 4000 पॉइंट की गिरावट है तो नेचुरली हर स्टॉक नीचे आएगा। और सबसे जो बड़ी बात यह है कि एक तरह से इस लेवल पे काफ़ी मजबूत है, थोड़ा सा बाजार को अगर साथ मिलेगा तो स्टॉक फिर दौड़ना शुरू कर देगा। तो इन सारी बातों को हम समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से और कंपनी की सेहत को भी चेक करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, जिससे आपको भरोसा होगा कि वाकई में कंपनी कुछ अच्छा कर रही है। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त SB Dave और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आप देख सकते हो कल 59,330 के स्तर पर क्लोजिंग दी है बीएसई सेंसेक्स ने। 874 पॉइंट की भारी गिरावट हुई है, 1.45% गिरा बीएसई सेंसेक्स और इंट्राडे में तो 1100 पॉइंट की गिरावट हुई। अब ये जो गिरावट हुई आप देख सकते हो, जो जिम्मेदारी है वो निफ्टी नेक्स्ट 50 की है, जहाँ पे 3.72% की भारी गिरावट हुई और ये अदानी ग्रुप के शेयरों की वजह से ही हुआ। अब जो सेक्टर जिसने इस गिरावट का सबसे बड़ा योगदान है वो है निफ्टी पीएसयू बैंक, 5.43% की बहुत भारी गिरावट है। और आप देख सकते हो बैंकिंग शेयरों के बाद में जो सेकंड इंडेक्स गिरने वाला है वो है निफ्टी मेटल, उस पर भी काफ़ी बड़ी गिरावट थी और इसी वजह से देखें तो ये पूरा मामला बिगड़ा। अब यहाँ पे देख सकते हो कि पिछले कई दिनों के बाद एफआई ने बहुत भारी मात्रा में बिकवाली की है। आप देख सकते हो कल 12,414 रुपीज़ की उन्होंने खरीदारी की, लेकिन सामने 18,390 रुपीज़ की भारी बिकवाली कर दी। यानी जो उनका बिकवाली का आंकड़ा है वो 5,977 रुपीज़ का है, यानी करीब 6,000 रुपीज़ की उन्होंने बिकवाली कर दी और इसने पूरा मामला बिगाड़ा। लेकिन हमारे बड़े फंड हाउस बाजार को संभालने की कोशिश करें, उनकी तरफ से खरीदारी उतनी है जितनी FI की है, लगभग 12,373 रुपीज़ की उन्होंने भी खरीदारी की है, लेकिन उनकी बिकवाली 8,121 रुपीज़ की है, उनकी बिकवाली कम है, यानी उन्होंने 4,252 रुपीज़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन उनके इन्वेस्टमेंट के आगे जो बिकवाली है वो बहुत ज़्यादा FI की थी और इसी वजह से बाजार में हमें गिरावट देखने को मिली। अब सुजलॉन की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 9.50 पर हुई, यानी जो क्लोजिंग थी आप देख सकते हो बुधवार की, उस क्लोजिंग के आसपास ही शुरुआत हुई, लेकिन इंट्राडे में हमने 8.95 का लो भी देखा और इंट्राडे में ही हमने 9.70 का हाई भी देखा, यानी जैसे ही थोड़ा सा माहौल पॉजिटिव बना स्टॉक ऊपर भी गया, लेकिन फिर जब गिरावट का दौर शुरू हुआ तो स्टॉक में हमने गिरावट भी देखी। 9.10 पर क्लोजिंग है, 4.21% की हमें गिरावट देखने को मिली। तो इसमें कोई चिंता की बात नहीं है, स्टॉक इस लेवल पे काफ़ी मजबूत है और जल्दी ही यहाँ पे फिर से एक तेज़ी का दौर शुरू होगा, स्टॉक ऊपर जरूर जाएगा। आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जब बाजार में गिरावट होती है तो हर स्टॉक नीचे आता है और यहाँ पे तो सुजलॉन की बात ही नहीं है। आप समझ सकते हो कि टाटा ग्रुप का टाटा पावर सेक्टर का सबसे मजबूत शेयर, उसमें भी लगभग ऊपर के लेवल से आप देख सकते हो 100 रुपीज़ स्टॉक टूट चुका है, 300 का स्टॉक 200 के आसपास मिल रहा है, तो कोई डरने वाली बात नहीं। जैसे ही पॉजिटिव माहौल बनेगा स्टॉक सारे दौड़ने वाले, और वैसे भी अब पीरियड शुरू होने वाला है ग्रीन एनर्जी के नाम का। वॉल्यूम देखा तो पिछले एक महीने पहले इसका 12 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। 1 वीक पहले 8 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और आप देख सकते हो बुधवार को 13 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को 13 करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम में फिर से बढ़ोतरी शुरू हुई है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, तो यहाँ पे जो हमारे पावर मिनिस्टर है RK Singh, उनका लेटेस्ट जो बयान निकल कर आया है, उनका कहना है कि इंडिया आने वाले समय में ग्रीन एनर्जी सेक्टर में ग्लोबल लीडर बनने वाले हैं। यानी हमारा जो फोकस है कि आने वाले समय में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ग्रीन एनर्जी का निर्माण करना है और हमें नेट जीरो कार्बन पॉलिसी में जाना है 2070 तक, और इसके लिए लगातार इसमें इन्वेस्टमेंट भी करेंगे और इसके लिए जितनी हो सरकार की तरफ से प्राइवेट सेक्टर को भी यहाँ पे हेल्प की जाएगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए। तो कुल मिला के विजन क्लियर कर दिया गया, आने वाले समय में इंडिया ग्लोबल लीडर बन जाएगा ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में। RK Singh का कहना है कि हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं। फिलहाल हमारी मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी 20,000 मेगावाट की है, जिसको आने वाले समय में हम 30,000 मेगावाट तक पहुंचाने वाले हैं एक साल के अंदर, और 90,000 मेगावाट तक जाएगी हमारी ये कैपेसिटी 2030 तक। सबसे बड़ी बात उनकी कही है जो RK Singh ने, उनका कहना है कि 90% इन्वेस्टमेंट है वो सारा प्राइवेट इंटरप्राइजेस की तरफ से आ रहा है। बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनियाँ हैं जो यहाँ पे निवेश करना चाहते हैं, और ये बहुत बड़ी बात है कि इस ग्रीन एनर्जी सेक्टर में 90% इन्वेस्टमेंट पूरा का पूरा जो प्राइवेट सेक्टर ला रहे हैं। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि जो सोलर प्रोजेक्ट पूरा होने में अभी समय लग रहा है उनके लिए जो उसका टाइमलाइन है उसको बढ़ा दिया गया, या ताकि उस सेक्टर को राहत मिले, और काफ़ी प्रॉब्लम थी, इसमें पेंडेमिक दौर भी आया जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया। तो अब सरकार ने ये डिसीजन लिया है कि वो प्रोजेक्ट को और आगे टाइम बढ़ाया जाए, तो ये प्रोजेक्ट 2024 तक पूरे किए जा सकते हैं, उनको टाइमलाइन बढ़ा के दे दिया गया है। एक तरह से राहत दी गई है इस सेक्टर को कि वो अपने प्रोजेक्ट को थोड़ा अगर डिले भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये प्रोजेक्ट होने चाहिए क्योंकि बीच में पेंडेमिक दौर आया, इस वजह से थोड़ा सा डिले हुआ है। तो आने वाले समय सरकार इनकी कंपनियों की मजबूरियों को देख के उनको टाइमलाइन बढ़ा के दे दिया है। यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है। इस बार इंडिया को G20 को यहाँ पे होस्ट करने का मौका मिला है। इंडिया में G20 summit होगा और आप ये देख सकते हो कि इसमें ग्रीन एनर्जी सेक्टर को फोकस किया जा सकता है। सरकार की तरफ से इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया जाएगा और किस तरह से ग्रीन एनर्जी को शोकेस किया जाए और उसके बारे में एक तरह से देखें तो इंटरनेशनल एग्रीमेंट यहाँ पे किए जा सकते हैं। और ये बड़ी बात है कि इस समय जो मौका है G20 का, उसका पूरा फ़ायदा रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को आगे बढ़ाने में किया जा सकता है, ताकि आने वाले समय में इंडिया रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में लीडर बन जाए। सबसे बड़ी बात है कि इंडिया की अगर हम बात करें तो थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की पूरे कंट्री के अंदर। इसके अलावा फोर्थ लार्जेस्ट है इंस्टॉल विंड एनर्जी सेक्टर की कैपेसिटी में और पांचवें नंबर पे है सोलर एनर्जी इंस्टॉल कैपेसिटी में। तो इंडिया का आप देख सकते हो कि ग्रीन एनर्जी सेक्टर में काफ़ी बड़ा दबदबा है और आने वाले समय में इंडिया में वर्ल्ड लीडर बनना चाहती है इंडिया ग्रीन एनर्जी सेक्टर में। और इसीलिए इंडिया ने ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लॉन्च कर दिया है, यानी विंड एनर्जी के और ग्रीन एनर्जी यानी जो सोलर एनर्जी के माध्यम से जो भी ऊर्जा निर्माण होगी उसको ग्रीन हाइड्रोजन में तब्दील किया जाएगा और उसको फिर वर्ल्ड को एक्सपोर्ट किया जाएगा। और इसके लिए अगर आप देखें तो बहुत सारे इंटरनेशनल सोलर अलायंस किए जा रहे हैं, लगातार बहुत सारे बिजनेस के साथ टाइप किए जा रहे हैं, चाहे USA हो, सिंगापुर हो या फिर जर्मनी हो या फिर UK हो, सबके साथ में बिजनेस टाइप किए जा रहे हैं ताकि जल्द से जल्द इस जो हमारा जो टारगेट है उस टारगेट को अचीव किया जा सके। अब यहाँ पे एक बड़ी रिपोर्ट और निकल के आ रही है, IEEFA की जो रिपोर्ट निकल के आ रही है ये कह रही है कि इंडिया के अंदर वो पोटेंशियल है कि बैटरी स्टोरेज की कैपेसिटी को ज़्यादा से ज़्यादा पाया जा सकता है, यानी आने वाले समय में अलग अलग ग्रिड को जो बिजली है वो स्टोरेज के माध्यम से सप्लाई की जा सकती है। तो जो कोल फायर्ड पावर प्लांट की जगह पे ग्रीन एनर्जी के माध्यम से भी बिजली अलग अलग ग्रिड को दी जा सकती है और ये बैटरी स्टोरेज यहाँ पे इंडिया में इस्टाब्लिश किए जा सकते हैं। तो जो प्रॉब्लम है सबसे बड़ी कि जो भी बिजली बनती है उसको स्टोर करना जरूरी है, वरना वो बिजली सारी वेस्ट हो जाती है, चाहे सोलर एनर्जी के माध्यम से हो या विंड एनर्जी के माध्यम से। तो उसके लिए स्टोरेज स्टाब्लिश इंडिया में किए जा सकते हैं। तो ये जो स्टडी निकल के आ रही है यह Institute of Energy Economics and Financial Analyst United State based think tank की यह स्टडी है जो इन्होंने रिलीज़ की है 18 जनवरी 2023 को। और उनका कहना है कि इंडिया के अंदर वो पोटेंशियल है कि 140 से लेकर 200 गीगावाट बैटरी स्टोरेज कैपेसिटी 2040 तक इंडिया में इंस्टॉल की जा सकती है। तो कुल मिला के इंडिया में स्टोरेज की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी तो फिर आप देख सकते हो कि जितनी भी ग्रीन एनर्जी सेक्टर की कंपनियां उनके लिए बहुत सारा आसान हो जाएगा काम करना। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.